ग्रहों में सेनापति अंगारक मंगल राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। 22 FEBRUARY 2021 के रात्रि अंतराल से ही मंगल वृषभ राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे, जो इनका शत्रु राशि स्थान है। ये परिवर्तन 14 अप्रैल 2021 तक अपने जो भी आधार है उनको व्यक्ति विशेष के जीवन में सामने रखने वाला रहेगा। यहां आप देखें कि मंगल स्वराशि स्थान से निकलकर शुक्र के राशि स्थान में प्रवेश कर रहे हैं। मंगल तीव्रता देते हैं। मंगल व्यक्ति के भीतर के तेज को बाहर निकालने वाले होते हैं और जब वो भौतिकता के अधिपति के राशि स्थान में रहेंगे तो यहाँ जो परिवर्तन है उसमें कई बार व्यक्तिगत जीवन में फैसिनेशंस भी निकल कर आती है। उसमें व्यक्तिगत जीवन के साथ ऐसी चमक दमक और खर्चे भी निकल कर आने की संभावनाएं होती है जिसकी हाल फिलहाल ज़रूरत नहीं है। तो वहीं आप देखें कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ जो भी व्यक्ति विशेष कार्यरत रहता है उसके कामकाजी जीवन में परिवर्तन किस तरह से सामने होंगे। आप प्रोफाइल चेंज की ओर जाना चाहते हैं, आप स्वयं के लिए कोई और जॉब को ढूंढना चाहते हैं, फाइनेंशियल ईयर एंड होगा तो उसके साथ में ही ये जो समय अंतराल है हमारे लिए किस तरह के परिवर्तन को आधारित करने वाला होगा। वहीं आप किसी भी अफेयर अप्रोच के साथ में चल रहे हैं, यानी किसी रिश्ते के साथ में है और अब घर परिवार के सामने उस रिश्ते को रखना चाहते हैं, जल्दबाजी के साथ तो नहीं है। वहीं तकनीक संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में आपका कार्य और हस्तक्षेप जुड़ा हुआ है, वहां क्या स्थितियां निकल कर आएंगी। इसके अलावा जो एग्रेशन हम निरंतर महसूस कर रहे थे, रिश्ते कहीं ना कहीं खराब हो रहे थे, वहां क्या परिवर्तन निकल कर आ सकते हैं। आप मटेरियलिस्टिक लग्जरी की ओर जाना चाहते हैं, उसी मटेरियलिस्टिक लग्जरी के अंदर कुछ खर्चों को बचाने की आवश्यकता है। 1 से 2 रुपए के खर्च की ओर नहीं चले जाएं, 1 से 75 पैसे के खर्च की ओर जाएं तो बेहतर है। ये सारी ही सोच हमको 14 अप्रैल तक सामने रखनी होगी। तो मार्च का पूरा ही महीना, FEBRUARY के ये अंतिम अंतराल के दिन और वहीं अप्रैल की शुरुआत के साथ में जब ग्रहों के सेनापति का परिवर्तन सामने आएगा तो हम कई कार्यों में जो रुकावट महसूस कर रहे थे वहां किस तरह की तीव्रता सामने होगी। आप इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि शुक्र की राशि स्थान में यहां पर मंगल चलायमान रहेंगे, किंतु शुक्र स्वयं अस्तगत स्थितियों में रहने वाले हैं। ये भी एक प्रमुख आधार यहां पर निकलकर सामने आता है जो कहीं ना कहीं कॉन्शियस अप्रोच में समझकर चलने की रिक्वायरमेंट है। तो वहीं यहां कार्तिकेय उपासना का आधार प्रमुख तौर के ऊपर व्यक्ति को अपने जीवन में लेकर चलना चाहिए।
मंगल की चौथी दृष्टि यहाँ ग्रहों के जो राजा हैं सूर्य, उनके राशि स्थान पर रहेगी, यानी कि सिंह राशि स्थान के साथ जुड़ी होगी। तो वहीं पर वृश्चिक राशि स्थान के साथ में जो इनका स्वयं का भाव हो जाता है वहां पर भी जुड़ी होगी। और बृहस्पति का जो मूल त्रिकोण राशि स्थान है यानी कि धनु राशि स्थान, वहां पर भी मंगल की ये दृष्टि जुड़ी रहने वाली होगी। तो इसी वजह से सार्वभौमिक आधार पर ये जो परिवर्तन यहां सामने आता है कई तरह से अलग-अलग पोजीशंस को देने वाला होता है। इसके साथ यदि आप स्पोर्ट्स पर्सनालिटी हैं वहां पर भी अपनी कॉन्शियस अप्रोच को अलग तरीके से लेकर चलिएगा। किसी सिलेक्शन की प्रतीक्षा आपको लंबे समय से थी, यहां पर भी एक इंपॉर्टेंट बेस आपके सामने आ रहा है। मंगल भूमि सुत भी हैं, इस बात को भी प्रमुख तौर पर गौर करके चलना है कि आप एक अच्छी खासी जॉब में हैं, रिटायरमेंट के आसपास हैं, अपने लिए एग्रीकल्चर से संबंधित किसी भी कामकाज को देखना चाहते हैं, तब भी मंगल का यह परिवर्तन एक अलग आधार आपके सामने लेकर आएगा। प्रेजेंटेशन के अंदर जिस एक्सपीरियंस की, जिस वाक पटुता की आवश्यकता होती है, जो इतने लंबे समय से रिफ्लेक्शन में नहीं आ पा रही थी, ज्ञान भरपूर है किंतु जब वास्तविक स्तर पर उसको लोगों के सामने रखना होता है तो हम कहीं ना कहीं अपने भीतर एक तरह से निराशावादिता को देखने लगते हैं। यहां मंगल का यह परिवर्तन भले ही शत्रु राशि स्थान में हो, आपके लिए इनकी दृष्टि और इनका प्रभाव ऐसी मीटिंग्स के साथ में, ऐसे निर्णायक इंटरव्यूज के साथ में एक अलग तरीके का प्रभुत्व लेकर आ रहा है। तो वहीं यह भी गौर करके चलना होगा कि मंगल का दृष्टि संबंध अपने मित्र राशि स्थान के साथ में ही जुड़ा होगा। इसी वजह से आप इसको सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी के साथ में मत देखिएगा, ये एक इंपॉर्टेंट अप्रोच है। तो वहीं जब मैं मेष राशि के साथ में शुरुआत करूंगा, ये भी बताने का प्रयास करूंगा कि इस परिवर्तन के साथ कामकाजी जीवन और पर्सनल लाइफ में हमको किस तरह से रिएक्ट करने की ओर तरफ जाना है और किस तरह से एक शांतिप्रद आधार भी बनाकर रखना है। मेष राशि के साथ यदि मैं शुरुआत करता हूं तो आप सर्वप्रथम अपनी वाणी के ऊपर नियंत्रण रख कर चलने का प्रयास कीजिएगा और वहीं पर जो हिडन प्रॉब्लम्स बारंबार जीवन में सामने आ रही थी किंतु उसका सॉल्यूशन नहीं था, यहाँ वो परेशानियां अपने वास्तविक स्वरूप में सामने आएंगी, उससे आप घबराइएगा मत। कई बार परेशानियों का सामना करने की आवश्यकता होती है, वो ही हद आपके सम्मुख यहाँ पर बनी रहेगी। पारिवारिक जनों के साथ में व्यवहारिक दृष्टिकोण में थोड़ी सी इग्नोरेंस लेकर चलिएगा। कोई भी व्यक्ति आपके प्रति एक कुंठा को बारंबार उजागर कर रहा है और आप भी उसको जवाब देने की ओर जाते हैं तो एक नेगेटिविटी सामने आने लगती है, उससे बचिएगा।
तो वहीं IT field के साथ में आपका जुड़ाव रहा है। आप इस बात को मानकर चलें कि यहाँ फाइनेंशियल गेन, एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी और वहीं स्टेबिलिटी का एक बेस भी आपके लिए बनता चला जाएगा। यहाँ मैंने पहले भी जिक्र किया था कि जो मंगल के साथ में जुड़ी हुई चौथी दृष्टि है, जब वो पंचम भाव के ऊपर अपने दृष्टि निक्षेपण को रखने वाली होगी, तो यहां आपके ज्ञान का आधार कहीं ना कहीं अर्थतंत्र में परिवर्तित होकर आपके लिए एक नए रिफ्लेक्शन को देने वाला होता है। तो वहीं पर भाग्य का जब सहयोग रहेगा और इसी भाग्य के सहयोग के साथ में इंस्टेंट बेस का डिसीजन लेने की जब एक अप्रोच के साथ में आपका चलने का आधार होगा, तो वहां आप रुकने वाले नहीं हैं, वहां आप थकने वाले नहीं हैं। आप यदि विदेश संबंधी, आउटसोर्सिंग संबंधी किसी भी गतिविधि के साथ में जुड़ने वाले व्यक्ति विशेष हैं, तब भी इस समय के रिफ्लेक्शंस आपके लिए एक बेटर अप्रोच को देने वाले होंगे। तो वहीं किसी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं, आपसे निवेदन करूंगा कि आप एक धीमापन बनाकर जरूर रखने का प्रयास कीजिएगा। इंस्टेंट अप्रोच में किसी भी डिसीजन की ओर आपको नहीं जाना चाहिए। तो वहीं वृषभ राशि की मैं यदि चर्चा करूं तो सर्वप्रथम आप यहां पर देखें कि जो आत्मविश्वास है उसमें एक अलग तरीके की चमक और दमक होगी। व्यक्ति कई बार निराशाओं के साथ में चलता है, ऐसा लगता है कि बहुत कुछ हासिल किया किंतु अब आगे मेरे सामने शून्य है, निराशाएं हैं, जो लोग साथ में थे वो पीछे छूट चुके हैं। यहां ऐसी सारी ही स्थितियों से बाउंस बैक करके आप अपने भीतर के आवेग में एक पॉजिटिव अप्रोच को देने वाले होंगे। गृहस्थ जीवन के साथ में संबंधों को सुधारने की आवश्यकताएं रहेंगी, ये एक निवेदन। किंतु जहां पर भी आप किसी भूमि संबंधित बड़े निर्णय की ओर जाना चाहते हैं, वहां पर बेहद आसानी के साथ में बढ़ सकते हैं। मंगल की चौथी दृष्टि ऐसे ही प्रभाव आपके सामने रख रही है। रक्त संबंधी विकारों से जो परेशानियां बनी हुई थी, भले ही उच्च और निम्न रक्तचाप हो, एनेमिक होने वाली पोजीशन हो, उन सभी से एक दूरी अब यहां पर बनेगी। किंतु वाहन चलाते समय अभी भी थोड़ी सी सावधानी रखकर आप चलिएगा। आत्मविश्वास एक अलग बात है, किंतु अति आत्मविश्वास कई बार गलत स्थितियों को भी निर्मित करता है, उससे थोड़ा सा बचें। व्यापारिक साझेदारियों में ये जो भाव चलते हैं कि हम ही सही हैं और हम लगातार कर्म कर रहे हैं, अगला व्यक्ति उस जोश के साथ में नहीं चल रहा है, उस व्यक्ति की सिचुएशन को देखना, सर्कमस्टांसेस को समझना, हमने कहां स्क्रैच से शुरुआत की थी और आज कहां तक पहुंचे हैं उस व्यक्ति के साथ, ये सारा ही बेस व्यक्ति बनाकर चलता है, तो वो निर्णय के अंदर गलत फहमियों को सामने रखने वाला नहीं होता। इसी वजह से वृषभ राशि के जातकों से निवेदन करूंगा कि आप बिजनेस पार्टनरशिप में भी थोड़ा सा एक तरह से बेस बनाकर चलिएगा। एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज में बड़े निर्णय यहां आसानी से लिए जा सकते हैं। बेनिफिट की अप्रोच को ये सारे ही डिसीजन आपके सामने रखने वाले होंगे। रिसर्च संबंधी कामकाज जो कि तकनीकी क्षेत्र विशेष या फिर मेडिको फील्ड के साथ में चलता है, निर्णायक सफलता का आधार 22 FEBRUARY 2021 से 14 अप्रैल 2021 तक का समय आपको दे सकता है। व्यवहारिक दृष्टिकोण से अपनी पूरी ही ताकत और एकाग्रता को लगाकर आप आगे चलिएगा, परिणाम में एक हद की सकारात्मकता आपके सम्मुख रहने वाली रहेगी। तो वहीं मिथुन राशि, सर्वप्रथम आप यहां पर यदि विदेश संबंधी किसी भी नौकरी पेशा जीवन के साथ में जुड़ाव रखने वाले व्यक्ति विशेष हैं, वीजा संबंधी कोई भी परेशानी लंबे समय से आपको सता रही थी, यहां समाधान की हदें आपके सामने आ सकती है। आप अपने ऑफिस कल्चर में और यदि कॉरपोरेट कल्चर में भी चल रहे हैं, सरकारी तंत्र के साथ में चल रहे हैं, रिएक्टिव होने से बचें, ये एक निवेदन मैं आपसे करना चाहूंगा। तो वहीं भाइयों के साथ संबंधों को भी संभालने की पूरी पूरी आवश्यकताएं होगी, ये एक दूसरा आधार आपके सम्मुख है। तो वहीं ये भी देखिएगा कि रक्त संबंधी विकार परेशान करने वाले नहीं हों। आपसे करबद्ध होकर निवेदन कर रहा हूं कि कोई भी आपको ऋण लेने की ओर जाना है, वहां पर एक बार पुनः अपनी स्थितियों को जांच लीजिए। अभी यदि ऋण लेने की आवश्यकता नहीं है, किसी लोन की ओर जा रहे हैं, बिजनेस के अंदर एक्सपांशन करना है, किंतु हम 50 पैसे के साथ में काम चला सकते हैं तो 75 पैसे की ओर क्यों जाएं? आखिरकार बर्डन व्यक्ति के ऊपर ही बढ़ना है। ऐसे समय जब भी आप निर्णय लेते हैं तो एक तरह से चमक दमक आपके सामने होती है। व्यापार के अंदर लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए प्रोडक्ट के साथ में व्यक्ति को मार्केटिंग की रिक्वायरमेंट होती है, ब्रांडिंग प्रमोशन की रिक्वायरमेंट होती है, किंतु उसके पहले उस प्रोडक्ट को पुनः बिजनेस के साथ में, अपने कामकाज के साथ में एस्टेब्लिश करने की रिक्वायरमेंट है। ऐसे खर्चों से, ऐसे ऋण संबंधी आधार से बचकर चलें। और वहीं पर जो शत्रु आपको लंबे समय से परेशान कर रहे थे, जो कहीं ना कहीं मन और मस्तिष्क के अंदर काबिज थे, उनकी सोच को लेकर आप ऐसी प्रवृत्तियों से भी पूर्णकालिक तौर के ऊपर दूर रहकर चलने का प्रयास जरूर कीजिएगा। ये भी एक स्पष्ट निवेदन मैं आपसे करना चाह रहा हूं। तो वहीं रिश्तों के साथ में आत्मीयता बनी रहेगी। वहीं कर्क राशि, सर्वप्रथम यहां जो शेयर मार्केट संबंधी कामकाज है वहां एक तीव्रता आपके लिए आएगी। इंस्टेंट अप्रोच के किसी भी डिसीजन की ओर बढ़ना है, रुकना नहीं चाहिए। एजुकेशन पूरी की है, दो रास्ते हैं, या तो फिर से हायर एजुकेशन की ओर जाएं या फिर हम नौकरी पेशा जीवन की ओर जाएं या अपने ही किसी कामकाज की ओर जाएं। नौकरी पेशा जीवन भी अर्थोपार्जन का माध्यम है और व्यापारिक जीवन भी अर्थोपार्जन का माध्यम है, किंतु शिक्षा शिक्षा का मूलभूत आधार है जो आगे जाकर आपके नॉलेज को अर्निंग में कन्वर्ट करने वाली होती है। डिसीजन मेकिंग अप्रोच के अंदर यहां पर अभी आप अर्थतंत्र को प्रधानता देकर चलिएगा। You can move towards the financial positions itself, तो उस तरफ जाना आपके लिए ज्यादा बेहतरी का एक द्योतक मात्र है। तो वहीं पर आर्थिक पक्ष के साथ में एक अलग तरीके का संबल चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों के लिए यहां पर बनने वाला है। तो साथ ही साथ में आप यात्रा संबंधी कामकाज में भी एक अलग तरीके का रिफ्लेक्शन महसूस कर रहे हैं। जो थकावट मन के अंदर थी, जो रुकावट मन के अंदर बारंबार आपको निराशाओं की तरफ लेकर जा रही थी, उससे दूर रहने का ये समय रहेगा। एक निवेदन आपसे और करना चाहूंगा कि जो 22 FEBRUARY से लेकर 12 मार्च 2021 तक का समय अंतराल है, ये अति महत्वपूर्ण तौर के ऊपर शारीरिक स्तर के ऊपर जो भी आप सुदृढ़ता लेकर आना चाहते हैं, अनुशासन के साथ में अपने जीवन को लेकर चलना चाहते हैं, वहां पर भी यह समय आपके लिए बेहद शानदार है। वहीं सिंह राशि, यह समय ऊर्जा का है, यह समय पूर्णकालिक तौर के ऊपर इच्छा शक्ति के साथ में परिवर्तन की ओर जाने का है। आप अपने जॉब के अंदर लंबे समय से एक ही स्थिरता के साथ में चल रहे थे और अब परिवर्तन की आस मन के भीतर से निकल कर आ रही है और आप वर्षों के बाद में अब परिवर्तन की उजास को अपने मन के भीतर देख चुके हैं, तो उसके बाद में रुकने की आवश्यकता नहीं। कोई इंटरव्यू कॉल सामने आता है, परोक्ष तौर के ऊपर कोई व्यक्ति कहता है कि हमारे साथ में जुड़ जाइए, अनुभव है, बैंक बैलेंस है, अब चाहिए तो हिम्मत का आधार, और वो मंगल का ये परिवर्तन आपके साथ में रखने वाला होगा एक महत्वपूर्ण स्थिति को। तो इसी वजह से उस और बढ़ने में कहीं पर भी हिचकिचाहट आपको रखने की आवश्यकता नहीं। अपने एक्सपीरियंस को बेस बनाकर चलिएगा। संतान पक्ष के साथ रिएक्टिव होने से आप बचें और वहीं आकस्मिक धन लाभ संबंधी क्षेत्र के अंदर जो बारंबार आप अपनी संभावनाओं को बहुत अच्छे से लेकर चल रहे थे, यहां पर किए गए प्रयास और कर्म आपके लिए फाइनेंशियल गेन का एक स्टेबल मोड लेकर आने वाले रहेंगे। वहीं सिंह राशि के जातकों से मैं ये भी निवेदन करना चाहूंगा कि आप भूमि संबंधित कोई भी बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं तो 12 मार्च से लेकर जो ये 14 अप्रैल तक का समय अंतराल रहेगा, डिसीजन मेकिंग अप्रोच में एक इंस्टेंट बेस बनाकर रखिएगा, फायदे निकल कर आते चले जाएंगे। रचनात्मकता संबंधी क्षेत्र विशेष में भी आप खुद को एक तरह से पॉजिटिविटी दे रहे हैं। आईटी फील्ड के साथ में या फिर मैनेजमेंट की फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, या फिर आपकी जो डेजिग्नेशन है वो अमलगमेटिव अप्रोच के साथ में चलती है, जहां मैनेजमेंट भी है, जहां टेक्नोलॉजी भी है और जहां आपको एक तरह से जवाबदेही के साथ में भी चलना है। ऐसी यदि कोई भी प्रोफाइल के साथ में आप हैं, ये समय निर्णायक है। ये समय आपके द्वारा जो भी निर्णय सामने रखे जाएंगे कहीं ना कहीं मेजर अप्रोच में बेनिफिट देने वाले होंगे। वहीं कन्या राशि, सर्वप्रथम आप यहां पर देखेंगे कि भाग्य का सहयोग बहुत बेहतर तरीके से है। प्रमुख तौर पर आईटी फील्ड या फिर बिजनेस के अंदर जो सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज होते हैं, जहां पर आपको एक तरह से नएपन की आवश्यकता है। बिजनेस अपने कन्वेंशन के साथ में चल रहा था, अब उस कन्वेंशन के साथ में बियॉन्ड को भी जोड़ने की रिक्वायरमेंट है। तो ये समय उसी आधार को आपके सामने रख रहा है। खर्चों से हिचकिचाना नहीं है और अपने भीतर के जो ऊर्जा का आधार है उसको भी लोगों के सामने रखना है। आप किसी ओहदे के व्यक्ति के साथ में मिल रहे हैं, एक छोटी सी डेजिग्नेशन के साथ में है और सीएफओ और सीईओ के लेवल के साथ में आपकी मुलाकात होती है और वहीं पर आप पूरी जोश के साथ में अपनी बातचीत को रखते हैं, तो एक अमिट छाप उस व्यक्ति विशेष के भीतर आप जागृत करने वाले होते हैं और यही प्रवृत्तियां आपके लिए विजय के आधार को निर्मित करती है।
बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए ऐसी ही संभावनाएं सामने है। और वहीं पर इस बात पर भी आप गौर करें कि आपने इंजीनियरिंग या फिर मेडिको फील्ड के साथ में या अनुशासन संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में अपनी शिक्षा को पूर्णता दी है, यहां पर आपके लिए हायर एजुकेशन में भी फिर से पॉसिबिलिटीज रिक्रिएट हो रही है, उसको लेकर चलिएगा। रिश्ते यहाँ पर एक तरह से डिमांडिंग अप्रोच में आ सकते हैं। प्रोफेशनल लाइफ में कोई व्यक्ति विशेष जुड़ता है और लगातार डिमांड निकल कर आ रही है, आप समझें कि कंपेटिबिलिटी कितनी है, आप समझें कि बॉन्डिंग कितनी है, और आप ये भी समझें कि डिमांड किस हद तक आपके सामने आ रही है, रिश्ते क्या चाहते हैं, ये समझने की आवश्यकताएं होती है। फैसिनेशंस के साथ में व्यक्ति कहीं पर भी नहीं पहुंचता, किंतु जब भी व्यक्ति आत्मीयता के साथ में चलता है तो एक अनंत सफर को तय करता चला जाता है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मंगल नवम भाव के साथ आध्यात्म भाव के साथ जुड़े रहेंगे। यहाँ आध्यात्म एक तरफ और भौतिकता दूसरी तरफ है। भौतिकता को हावी होने देने से आप बचिएगा। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम यहां निवेदन कि वाहन चलाते समय बहुत अधिक सावधानी रखने का प्रयास आप कीजिएगा, ये एक बात है। आकस्मिक धन लाभ संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़े हुए हैं तो अपने निर्णय के अंदर एक धीमापन बनाकर रखने का प्रयास आप जरूर करें। दूसरे आधार के ऊपर यह भी देखिएगा कि जो हिडन प्रॉब्लम्स होती है या जो हिडन टैलेंट होता है वो दोनों ही सामने आ सकते हैं। एक तरफ फायदा है तो एक तरफ नुकसान है। हिडन प्रॉब्लम निकल कर आती है, व्यक्ति घबराता है तो उसका सामना कीजिएगा। हिडन टैलेंट जो वर्षों से आपके भीतर अपनी जगह बनाने का प्रयास कर रहा था, आपने लगातार उसके साथ में खुद को इवॉल्व किया है, वहां से बेनिफिट निकल कर आ सकता है। तो दूसरी ओर धनागमन रहेगा किंतु खर्चे भी उसी आधार पर हैं। इसी वजह से आप किस तरह से इन्वेस्टमेंट की तरफ जा सकते हैं या मनी को किस तरह से एक बार हासिल करने के बाद में ब्लॉक कर सकते हैं, ये प्रयास जरूर आप करें। और वहीं जो ऑफिस कल्चर में क्लैशेस होते हैं उसको आप सामने लाने से बचिएगा। अगला व्यक्ति रिएक्टिव है आपके ओहदे से, आपके कामकाज से, तो हम क्यों उसको जवाब देने की ओर जाएं, उससे क्यों ना बचा जाए। इस प्रवृत्ति को अपने भीतर स्पष्ट करके चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेंगी। वहीं वृश्चिक राशि, आप देखिए कि सर्वप्रथम इस समय अंतराल के अंदर आपके लिए व्यापारिक जीवन के अंदर यह समय व्यवहारिक दृष्टिकोण से एक ऊर्जा लेकर आ रहा है जिससे लोग प्रभावित होते चले जाएंगे। आप किसी भी लेवल के ऊपर आईटी इंडस्ट्री के साथ में जुड़े हुए हैं, यहां बड़े निर्णय लेना और स्वयं को एक तरह से अकाउंटेबिलिटी के साथ में लेकर चलना आवश्यक रहेगा। जो भी जिम्मेदारी है हमारी है, निर्णय ले चुके हैं मैनेजमेंट के साथ में, जो हम जिस पोजीशन के साथ हैं हम पूरा ही उसका आधार बनाकर चलें। ये एक बात। कर्मशीलता बढ़ेगी, निराशाओं से आप दूर हटने वाले होंगे। व्यापार में कर्ज संबंधी स्थितियां जो अपना समाधान नहीं लेकर आ पा रही थी या फिर बिजनेस में जिस रोटेशन की रिक्वायरमेंट हमको थी वो रिक्वायरमेंट यहाँ धीमेपन के साथ में ही सही, किंतु 22 FEBRUARY से लेकर 14 अप्रैल 2021 के मध्य आपको कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव सेंस देने वाली होगी। वहीं गृहस्थ जीवन में तलखियों से बचिएगा। कोई रिलेशन लंबे समय से आपके साथ में चला है, उसकी सुगंध आपके साथ हमेशा रही है और आप जीवन को बनाने के सपने वहां से देखते हैं, किंतु एक छोटी सी बात से वो संबंध बिगड़े नहीं, ये आप ध्यान रखिएगा। व्यक्ति कई बार ऐसे सेल्फ जस्टिफिकेशन के साथ में होता है कि उसको स्वयं की कोई गलती नजर ही नहीं आती, सिर्फ और सिर्फ अगले के साथ में की गई जो भी स्थितियां नजर आती है वो रिएक्शन हो सकता है, वो इंस्टेंट बेस की फ्रस्ट्रेशन हो सकती है। उससे खुद को थोड़ा सा आप सेग्रीगेट कीजिए और फिर चलने का प्रयास कीजिए। देखिए किस तरह का आधार सामने निकल कर आने वाला होता है। वहीं यदि मैं धनु राशि की चर्चा करूं तो सर्वप्रथम रक्त संबंधी विकारों से संभल कर आप चलिएगा, ये एक निवेदन है। दूसरे बेस के साथ में यही समय अंतराल में जो ऋण संबंधी स्थितियां आपको निरंतर परेशान कर रही थी, उसका समाधान भी सम्यक तौर पर आपके सामने उपस्थित रह सकता है। ये जो अंतराल है मंगल के परिवर्तन के साथ में अति महत्वपूर्ण है। लोग यहाँ अपने डिमांड को सामने लेकर आएंगे, किंतु आप स्पष्ट तौर पर जवाब दीजिए कि व्यवस्था इस इस तरह से हम कर रहे हैं, ये व्यवस्था होती है, एक रिलीफ हम खुद को देते चले जाएंगे, उसका बेस बनाकर चलिएगा। और वहीं पर IT field के साथ में जुड़े हुए हैं, यहाँ आपके लिए जद्दोजहद बढ़ेगी, यहाँ टास्क ओरिएंटेड अप्रोच बढ़ेगी। कुछ ऐसे कामकाज सामने आ सकते हैं जो पहले आपके साथ अनुभव में जुड़े नहीं रहे हैं, तो इसी वजह से उस बेस को भी एक स्पेसिफिक लेवल पर क्लियर करके चलने का प्रयास आप जरूर करें। धनु राशि के जातकों को चाहिए कि भाग्य का जब सहयोग परोक्ष तौर के ऊपर आपको प्राप्त हो, जब आप कर्मशील हो गए, लोग सहयोग में नहीं हैं, किंतु अंततोगत्वा वहां से नजर आता है कि अब लोग कहीं ना कहीं सपोर्ट में आने लगे हैं हमारा इतना सफर तय करने के बाद में, तो ऐसी प्रवृत्ति को अपने साथ स्पष्ट रखिएगा। वहीं एजुकेशन के अंदर डिस्ट्रैक्शन आपको परेशान कर सकते हैं, वहां से भी थोड़ी सी सावधानी रखने का प्रयास आप जरूर करें। रचनात्मकता के क्षेत्र विशेष में बड़े परिवर्तन आपको करने से बचना चाहिए। तो वहीं गृहस्थ जीवन के अंदर यहां आपसे पुनः मैं निवेदन करना चाहूंगा कि इस समय अंतराल के अंदर अपनी बात को बहुत अधिक डोमिनेशन के साथ रखने से बचिएगा, धीमापन रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं यहां पर रहेंगी। वहीं मकर राशि, आप जो लंबे समय से अपनी क्षमताओं के साथ में एक परिचय प्राप्त नहीं कर पा रहे थे, कोई ऐसी टास्क लंबे समय से मिल ही नहीं रही है कि हम खुद को पूर्णतया ऊर्जा के साथ में लेकर चलें, यहां शनिदेव प्रधान राशि के जातकों के लिए वही आधार बनेगा। और साथ ही साथ शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में यहां बेनिफिट निकलकर सामने आ सकता है। नौकरी पेशा जीवन में जो साढ़े साती के मध्य अंतराल के साथ में आप संघर्ष कर रहे हैं, परिवर्तन की आशा और अपेक्षा करके चल रहे हैं कि फाइनेंशियल ईयर की एंडिंग के साथ में ही मैं कुछ नया सोचूंगा, तो उसके बाद सोचने की आवश्यकता नहीं। 22 FEBRUARY से ही उस प्रोसेस को बढ़ाने का प्रयास कीजिए। जो बेनिफिट यहाँ से मिलना है वो सामने आएगा, किंतु हम अपने प्रयासों के साथ में एक ऊर्जा यदि लेकर चलते हैं तो अभी भी परिवर्तन किए जा सकते हैं।
यहाँ रिसर्च संबंधी कामकाज या फिर आपने अपनी नौकरी और व्यापार के साथ में ही चलते हुए किसी और नई धारणा को इनोवेशन के साथ में सहेजा है, लोगों के सामने उसको रखने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा, बेनिफिट रहेगा। संतान पक्ष के साथ रिएक्टिव होने से आप बचें तो वहीं पर कार्तिकेय की आराधना और उपासना आपको जरूर करनी चाहिए। यहाँ से परिणामों में एक बेहतरी और अच्छे से आने वाली रहेगी, ये एक निवेदन है। तो वहीं पर जो भी महिलाएं संतान प्राप्ति की ओर अग्रसर हैं, फैमिली वे की ओर हैं, आप इस समय अंतराल में चंद्रमा की स्थितियों को देखकर ही ट्रेवल कीजिएगा, अन्यथा ट्रेवल अवॉइड करने की पूरी पूरी रिक्वायरमेंट आपके लिए रहेगी। वहीं कुंभ राशि, सर्वप्रथम यहां पर आप देखें कि कर्मशीलता का आधार बहुत अच्छे से बना हुआ है, कहीं पर भी रुकावट और थकावट आपके रास्ते में नहीं है। ये एक प्रवृत्ति, इच्छा शक्ति के भाव भी बहुत अच्छे से रहेंगे और वहीं जो भौतिकता के प्रति आकर्षण होता है वो यहां बढ़ सकता है। गृहस्थ जीवन के साथ में भी वो ही स्थितियां सामने निकलकर आती हुई यहां पर है। तो साथ ही साथ में बैंकिंग इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में जहां बुध और बृहस्पति का भी हस्तक्षेप रहता है, मंगल भी अपनी तीव्रता को बनाने वाले होते हैं क्योंकि लिक्विडिटी संबंधी कामकाज है, तो उसी वजह से यहां निर्णय में थोड़ी सी हिचकिचाहट आपको जरूर रखनी चाहिए। माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखें और वहीं पर यह जरूर ध्यान रखें कि पिता के साथ किसी भी कामकाज में है, हम अभी अनुभव हासिल कर रहे हैं, शांतिप्रद आधार पर ही चलने वाले होंगे। नौकरी पेशा जीवन में 12 मार्च के बाद में एक स्थिरता बनती चली जाएगी। और वहीं मैं यदि मीन राशि की चर्चा करूं तो सर्वप्रथम नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से आप यदि सक्रिय नहीं हो पा रहे थे, भाग्य का सहयोग बहुत बेहतर तरीके से यहाँ आपको प्राप्त रहने वाला है। दूसरे आधार पर आप इस बात को भी नोट करके चलिएगा कि रक्त संबंधी विकार हल्के फुल्के तौर पर आपको परेशान कर सकते हैं, ऐसी स्थितियों से भी थोड़ा सा बचकर चलना है और इस बात पर भी हमको एक पोजीशन नोट करके चलनी होगी। यात्रा संबंधी स्थितियां बड़े मेजर लेवल के गेन दे सकती है, जिसको भी समेट कर चलिएगा। और वहीं ये भी ख्याल रखा जाए कि हम भाइयों के साथ किसी भी कामकाज में हैं, रिएक्शन से बचेंगे। नौकरी पेशा जीवन के अंदर यहाँ जो भी कामकाज या फिर प्रोफाइल चेंज का बेस सामने आता है तो वहां से भी घबराना नहीं है, स्वीकारोक्ति के साथ में चलना है। आप देखिएगा कि यही स्वीकारोक्ति और थोड़ा सा धैर्य के साथ में चलना जादुई परिवर्तन आपके लिए लेकर आ सकता है। ये सारे ही बेस प्रिपेयरिंग अप्रोच आपके सामने, और वहीं पर जो तकनीक संबंधी कामकाज है जिसके साथ में आपने अभी तक काफ़ी हद की एक इवॉल्विंग प्रोसेस को देखा है, यहाँ और ज़्यादा बेहतर तरीके से आप परफॉर्म करने वाले होंगे। कहीं पर भी रुकने और थकने की गुंजाइश आपके लिए नहीं है। बृहस्पति प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि मंगलवार को शिव मंदिर जाकर पूरे ही शिव परिवार के दर्शन करें। प्रदोष व्रत इसी समय अंतराल में शुरू किया जाए तो और ज़्यादा बेहतर आपके लिए रहेगा। तो ये था मंगल का होने वाला राशि परिवर्तन जो कि वृषभ राशि के साथ में चलने वाला होगा। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।